दोस्तों कहते हैं ना, माँ बाप का साया उठ जाने के बाद बच्चे आ, किस स्थिति में चले जाते हैं, तो यही हुआ है Arti Singh के साथ। Arti Singh के साथ बहुत कुछ हुआ है बचपन में। जब उनके माता पिता का साया उनके सर से उठ जाता है तो वो डिप्रेशन में चली जाती है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं प्रीति गुप्ता आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ Arti Singh की जीवनी। जी हाँ दोस्तों, Arti Singh बहुत ही फेमस कलाकार जो है, एक्ट्रेस Arti Singh जो बॉलीवुड के फेमस अभिनेता और डांसर गोविंदा की भांजी और कॉमेडियन कृष्णा अभिषेक की बहन है, ठीक है। तो उनके बारे में ही आज बात करेंगे। पूरे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि Arti Singh के बचपन में बहुत सारी ऐसी चीजें हुई हैं जो मैं आज आपको बताने जा रही हूं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना और मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना क्योंकि मैं इसी तरीके की सही सही जानकारियां लाती रहती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Arti Singh ने अपने अभिनय की शुरुआत दो हज़ार सात में चल रहे सीरियल मायका से की थी। आरती ने कामयाबी की ऊंचाई दो हज़ार ग्यारह में आए एकता कपूर के सीरियल परिचय नई जिंदगी के सपनों का में सीमा गौरव चोपड़ा किरदार से हुई थी, ठीक है। Arti Singh के परिवार के कई सदस्य टीवी सीरियल और फिल्मों में काम करते हैं। आरती हिंदी टेलीविजन के सीरियल में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह के किरदारों को निभाते हुए दिखाई देती है। जो टीवी के सीरियल से शुरू हुआ Arti Singh का अभिनेता बनने का सफर, ठीक है। अभिनेत्री बनी वो और काफी ज्यादा रोमांचक भी रही। हालांकि Arti Singh ने कुछ ज्यादा सीरियल में मुख्य भूमिका नहीं निभाई, लेकिन फिर भी लोगों को आरती का काम बहुत ज्यादा पसंद रहा और आरती बहुत क्यूट भी है देखने में। फिलहाल आरती सिंह कलर्स चैनल के रियलिटी शो जो है बिग बॉस थर्टीन में दिखाई दी थी दो हज़ार तेरह में। आरती की जनता के बीच लोकप्रियता कुछ कम नहीं और अपनी सूझबूझ से आरती बिग बॉस तेरह का सफर बहुत ही अच्छी तरीके से निभा रही थी। Arti Singh की प्रारंभिक जीवन में मैं आपको बता दूं कि पांच अप्रैल उन्नीस सौ पचासी को उनका जन्म लखनऊ में हुआ था। आरती के पिता का नाम प्रकाश शर्मा था। आत्म प्रकाश जी को कैंसर की बीमारी थी जिसकी वजह से दो हज़ार उन्नीस में उनका देहांत हो गया। आरती की मां का नाम पद्मा था जो कि गोविंदा की सबसे चहेती बहन थी, ठीक है, जिनका देहांत आरती के जन्म के सैंतीस दिनों बाद ही हो गया। मां के देहांत के बाद सैंतीस दिनों की आरती को उनकी मां की ननद गीता सिंह ने गोद ले लिया। गीता सिंह ने आरती को पाल पोस कर बड़ा किया। आरती के सगे भाई कॉमेडियन कृष्णा अभिषेक हैं और विवेक सिंह उनकी मां गीता सिंह के बेटे हैं। आरती की मां के गुजर जाने के बाद उनके भाई कृष्णा अपने पिता के साथ मुंबई में ही रहते थे। हिंदी बॉलीवुड के हीरो नंबर वन गोविंदा रिश्ते में आरती के मामा लगते हैं और हिंदी सीरियल की एक्ट्रेस रागिनी खन्ना सौम्या सेठ आरती की कजन बहनें हैं। काश्मीरा उनकी भाभी हैं जो कि उनको बहुत ही अच्छी तरीके से संभाल रही हैं। फिल्मों को डायरेक्ट करने वाले अमित खन्ना भी आरती के कजन भाई है। चौंतीस साल की Arti Singh की फिलहाल शादी हो चुकी है।
Reality show Bigg Boss thirteen की कंटेस्टेंट जो Arti Singh है काफ़ी ज़्यादा मजबूत खिलाड़ी रही और अंत तक साथ निभाई, ठीक है। आरती ने अपनी अभिनय की शुरुआत दो हज़ार सात में जी टीवी के सीरियल मायका से की थी, ठीक है। बस थोड़े की आ, की ज़रूरत है मैं मुग्धा के किरदार को भी निभाया। दो हज़ार ग्यारह में भी उनको मिली थी सफलता। कलर्स चैनल में जो शुरू हुआ था एकता कपूर का सीरियल, ठीक है। इन सब के अलावा आरती कलर्स के सीरियल ससुराल सिमर का में और टीवी के सीरियल वारिस में भी दिखाई दी थी। मतलब बहुत सारा मिक्सअप काम उन्होंने कर चुका है। और दो हज़ार सोलह में आरती ने टीवी सीरियल के गंगा और संतोषी माँ का भी अभिनय किया। अब बता दें कि आरती का जो किरदार था वो काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा था। चौंतीस साल की आरती ने इतने साल टीवी सीरियल में काम करने के बाद भी अपना नाम जो है ज़्यादा लोगों के साथ जुड़ने नहीं दिया। Arti Singh फिलहाल टीवी एक्टर अयाज खान को डेट कर रही है, अपने डेट कर रही थी। अपने सगे भाई कृष्णा के साथ आरती काफ़ी ज़्यादा करीब है और अपने पिता के गुजर जाने के बाद आरती कृष्णा की काफ़ी जो है कृष्णा जो है वो ध्यान रखते थे। Arti Singh को अभिनय के अलावा डांस, घूमना और स्विमिंग करना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। Arti Singh ने अपने एक इंटरव्यू में अपने फैंस को बताया था कि अगर वो एक्ट्रेस नहीं बनती तो वो डांसर जरूर बनती। आरती ने उसी इंटरव्यू में बताया कि वो बचपन में अपने भाई कृष्णा और अपने कजन भाई बहन रागिनी और सौम्या सेठ अमित खन्ना की तरह नहीं थी। उन्हें फैशन के बारे में बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था और ना ही वो अच्छी थी बोलने में, इंग्लिश इंग्लिश भी अच्छी नहीं बोल पाती थी। आरती भगवान गणेश की भक्त है और आरती को जानवर पालने का काफ़ी ज़्यादा शौक है। वो अपनी और अपने पेट्स की फोटो अक्सर सोशल मीडिया में डालती रहती है। और दो हज़ार ग्यारह में सीरियल परिचय जब कर रही थी तो आठ से दस किलो तक उसने वजन भी घटाया था। कलर्स के रियलिटी शो बिग बॉस तेरह में आरती की सबसे अच्छी दोस्त रश्मि देसाई थी। आरती और रश्मि काफ़ी समय से दोस्त रहे और मीडिया की खबरों के मुताबिक रश्मि और आरती दोनों सिद्धार्थ शुक्ला को पसंद करती थी। सिद्धार्थ शुक्ला के साथ उनकी बॉन्डिंग आप देख ही सकते थे, काफ़ी अच्छी दोस्त थी सिद्धार्थ शुक्ला की। बिग बॉस तेरह में यह देखना बहुत ज़्यादा मज़ेदार था कि रश्मि, आरती और सिद्धार्थ शुक्ला के बीच क्या क्या पक रहा था, क्या क्या बातें हो रही थी। काफ़ी ज़्यादा लोग जो है पसंद करते थे उन्हें।
दोस्तों, बचपन में आरती के साथ बहुत कुछ हो चुका है। आरती डिप्रेशन में भी चली गई थी और बिग बॉस में उसने खुद शहनाज गिल को बताया, जब शहनाज गिल उससे पूछती है कि तू इतनी डरी डरी क्यों रहती है, तभी बताया था आरती ने कि मैं बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चली गई थी जब मेरे माता पिता का निधन हो गया था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं आगे कैसे जिंदगी जीऊंगी। और उसी समय शहनाज को आरती ने बताया कि मैं जो है रिश्ते खोने से बहुत ज्यादा मुझे डर लगता है, मैं हमेशा डरी रहती हूँ कि कोई मुझे छोड़कर ना चला जाए। इसी वजह से आरती जो है बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चली जाती है। और आप देखोगे बिग बॉस थर्टीन का जब शो देखोगे आप, जब जो रिकॉर्डिंग शो है वो आप देखोगे तो देखोगे कि आरती हमेशा परेशान रहती थी, मतलब उसे हमेशा लगता था कि कोई मुझे छोड़कर चला जाएगा। लेकिन उसी आरती को अब आप देखोगे इस स्थिति में जब उनकी शादी हो चुकी है तो आप देखोगे कि किस तरीके से आरती बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है और बहुत खूबसूरत भी हो गई है, बहुत ज़्यादा मैच्योर भी लगती है देखने में। दोस्तों दीपक चौहान के साथ शादी करने के बाद आरती का आगे का सफर कैसा रहेगा वो देखने लायक होगा, क्योंकि आरती और दीपक की जोड़ी काफी ज्यादा अच्छी है, लव मैरिज है दोनों की और आरती अभी बहुत ज्यादा मैच्योर हो चुकी है, जो कि पहले वाली आरती जो आप लोगों को दिखती होगी, आज वो आरती बहुत ज्यादा चेंज हो गई है। तो कैसा लगा वीडियो आप लोग जरूर शेयर कीजिएगा।
तो दोस्तों आरती के बारे में मुझे इतनी ही जानकारी प्राप्त थी, तो उम्मीद करूंगी आपको जानकारी ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए पसंद आए तो, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।